करला के गवणनर आरित मुहमद खान जी, मुख्य मंत्री सिपिन्ना राई विजयन जी, केंद्रिय मंत्रि मंदर के मेरे सहियोगी गहाँ, अन्य महनुभाव, देविय और सजयनों, मैं आरे धन्यवाद देता हूँ, स्रिमान सर्वानन सोनवाल जी की टीम, स्रिमान स्रिपाद यश्व नाई जी, और हमारे साथी स्रिमान वी मुल्लिध्रन जी, स्रिमान स्वांतनु ठाकुर जी, एला करालियर कुम एंडे, नल्ना नमस्कारम, आज मरे लिए बहुत सवभाग्य का दीन है, सुभा मुझे गुरुवायूर मंदिर में भगवान गुरुवायूर अपन के दर्शन करने का सवभाग्य मिला, और अब मैं केरला की इश्वरुपी जन्ता जनादन के दर्शन कर रहा हूँ। मुझे यहाँ केरला के विकास के उत्सों में हिस्था लेने का अउसर मिला है। सात्यों कुछी दिन पहले आयोध्या में महर्शी वालमी की इंटरनेशनल एरपोर्ट का लोकारपन करते हुए। मैंने केरला में स्थीत रामायन से जुड़े चार पवित्र मंदिरों नालम बलम की बात की थी। केरला के बहार बहुत लोग नहीं जानते हैं कि यह मंदीर राजा दसरत के चार पुत्रों से जुड़े हैं। यह सोभग्य की बात है कि अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से कुछ दिन पहले ही मुझे त्रिप्रायर के श्री रामस्वामी मंदिर के दर्शन करने का आउसर मिला। महा कभी एडुचन रचीत मलयालम रामायन के कुछ चंद सुनना अपने आप में अदभूत है। किरला के कई महत्वपून कलाकारों ने भी अपनी भव्य प्रस्तूतियां से मन मो लिया। किरला वास्चियों ने बहां कला, संस्क्रति और अध्यात्म का ऐसा वातान बना दिया। जैसे पुरा किरला ही अवदपुरी है। साथियों, आजहादी के अमरितकान में भारत को विक्सीत राष्ट बनाने में देश के हर राज्य की अपनी भूमी का है। भारत जब सम्रद्ध था, जब ग्लोबल जीडीपी में हमारी भागिदारी बहुत बड़ी थी, तब हमारी ताकत हमारे पौर्ट से, हमारे पौर्ट सिटीज थे। आज जब भारत फिर से ग्लोबल ट्रेड का एक बड़ा केंद्र बन रहा हैं, तब हम फिर से अपनी शमुत्र शक्ती को बढ़ाने में जुटे हैं। इसके लिए केंद्र सरकार समुद्र किनारे बसे कोच्ची जैसे शहरों का सामर्थ और बढ़ाने में जुटी हैं। हम यहां के पौर्ट की केपसिटी को बढ़ाने पर काम कर रहे हैं। पौर्ट इंफ्रासेक्टर पर निवेश कर रहे हैं। सागर माला परियोजना के तहट पौर्ट की कनेक्टिविटी बढ़ाई जा रहे हैं। साथियों, आज यहां देश को अपना सबसे बड़ा ड्राइड डॉक मिला है। इसके अलावा आज शिप बिल्डिंग, शिप रिपेरिंग और लपीजी इंपोर्ट टर्मिनल इंफ्रासेक्टर का भी लोकारपन हुआ है। यह सुविधाएं केरला और भारत के इस दक्षिनी छेत्र के विकास को गती देंगे। मेडिन इंडिया, एरक्राप करियर, आइनेस विकरांत के निर्मान का एतियासि गवरव कोच्ची शिप्याड के पास है। इन नई सुविधाओं से शिप्याड की केपसिटी कई गुणा बढ़ जाएगी। मैं करला के निवासियों को इन सुविधाओं के लिए बधाई देता हूँ। साथियों, पॉर्ट, शिपिंग और इनलेंड बटरवेज के सेक्टर में इज अप डूइंग बिजनेस बढाने के लिए पिछले दस वर्सों में केंद्र सरकार द्वारा अनेक रिफॉर्म्स किये गए हैं। इससे पॉर्ट में अधिक इन्वेस्टमेंट आया है और ज़्यादा एंप्लोईमेंट जनरेट हुआ है। इनियन सीफियरर्स उससे जुड़े जो नियम थे उसमें किये गए रिफॉर्म्स की वज़ए से पिछले दस साल में इनियन सीफियरर्स की संख्या में एक सो चालीस परसंट की वृद्धी हुई है। देश के भीतर वाटर वे के उप्योग से अब पैसेंजर और कारगो ट्रांस्पोर्ट में नई तेजी आई है। साथियों जब सबका प्रयास होता है तो परणाम और बहतर मिलते हैं। बीते दस वर्सों में हमारे पॉट्स ने डबल दिजिट एन्यूल ग्रोध हासिल की है। दस वर्स पहले तक हमारे पॉट्स पर शिप्स को लंबा इतजार करना पड़ता था। उनको अनलोड करने में बहुत टाइम लगता था। अब स्थित्यां पूरी तरह बदल चुकी है। आज भारत शिप्ट टर्न एराउंड टाइम में दुनिया के कई विख्षित देशों से भी आगे निकल चुका है। साथियों, आज दुनिया भी ग्लोबल ट्रेड में भारत की भूमी का समझ रही है। जी ट्वेंटी समीट के दौरां भारत ने मिडल इस्ट यूरोप एकोनोमिक कोरिडोर के जी प्रस्ताव पर सहमत ही बनी। वो इसी भावना का प्रमान है। ये कोरिडोर विख्षित भारत के निर्मान को बहुत बल देगा। इससे हमारी कोस्टल एकोनोमी को बड़ी ताकत मिलेगी। हाल ही में मेरिटाइम अमरित काल वीजन पी लाँच किया गया है। विख्षित भारत के लिए हम अपनी समुद्री ताकत को कैसे ससक्त करेंगे। इसमें इस लक्ष का रोड मैप है। भारत को दुनिया की एक बड़ी मेरिटाइम पावर बनाने के लिए हम मेगापोर्स, शिप बिल्डिंग और सिप प्रेपेर ट्रॉस्टर जैसे इंफ्रसेक्टर बनाने पर जोड़ दे रहा है। साथियों केरला में आज जिन तीन प्रोजेक्ट का लोकारपन हुआ है। उनसे मरिटाइम सेक्टर बैड इस शेत्र की हिस्सेदारी और बड़ेगी। नया ड्राइडॉक भारत का नेशनल प्राइड है। इसके मनने से यहां बड़े जहाण, बड़े वेसल तो आही सकते हैं। साथ ही यहां शिप बिल्डिंग और शिप रिपेर का काम भी संभव होगा। इससे भारत की विदेशों पर निरबरता कम होगी। और जो पैसा हम विदेश बेचते से वो देश में ही लगेगा। इसके साथ यहां शिप बिल्डिंग, शिप रिपेर सेक्टर में नई स्किल्स पैदा होगी। साथ यहां आज इंटरनेशनल शिप रिपेर फैसिलिटी का भी लोकारपन हुआ है। इस प्रोजेक्ट से कोची भारत का और भारत एशिया का एक बड़ा शिप रिपेर सेंटर बनने बाला है। हमने देखा हैं कि आएनेश विकरांत के निर्माण के दोरान कि इस प्रकार अनेक MSMS को सपोर्ट मिला था। अब जब सिप बिल्डिंग और रिपेर की इतनी बड़ी फैसिलिटी यहां बनी है तो इससे MSMS का एक नया इको सिस्टिम बनेगा। जो नया LPG इंपोर्ट टर्मिनल बना है इससे कोची, कोईम्टूर, इरोड, सेलम, कालीकट, मदुरई और त्रीची में LPG की जरुरते पूरी होगी। इससे इन इलाकों में इंडिस्ट्री और दूसरी एकोनोमिक डेवलप्मेंट को भी मदद मिलेगी और नए रोजगार भी बनेगे। चाथियों, कोची शिफ्याड आज आधुनिक और ग्रीन टक्लोलोजी से लेश, मेड इन इंडिया बेसल्स बनाने में भी अग्रणी है। कोची वाटर मेट्रो के लिए जो इलेक्ट्रिक बेसल्स बनाए गए है, वो प्रसंस नहीं है। आयोध्या, वारानसी, मतुरा और गोहाटी के लिए भी इलेक्ट्रिक हाइब्रीड पैसेंजर फेरीज का निर्मान यहीं हो रहा है। यानि देश के शहरों में आदुनिक और ग्रीन वाटर कनेक्टिविटी में कोची शिप्यार की भूमी का एहम है। मुझे बताया गया है कि हाल में आपने नौर्वे के लिए भी जीरो एमिशन इलेक्ट्रिक कार्गो फेरीज डिलिवरी की है। यहां हाइड्रोजन फ्यूल पर चलने वाले दुनिया के पहले फीडर कंट्रेनर वेशल के निर्मान पर भी काम चल रहा है। यह Make in India, Make for the World के हमारे वीजन को ससक्त करता है। भारत को हाइड्रोजन फ्यूल आधारित ट्रांस्पोर्ट की तरफ ले जाने का जो हमारा मिशन है। उसको कोच्ची शिप्यार्ज और ससक्त कर रहा है। मुझे विश्वास है कि बहुती जल्द स्वदेशी हाइड्रोजन फ्यूल रसेल फेरी भी देश को मिलेगी। साथियों, ब्लू एकोनामी, पॉर्टलेट डेवलप्मेंट को और उसके करा हमारे मच्वारे भाई बहनों की एक बहुत बड़ी भूमी का मैं इसमें देखता हूँ। आज पी-एम मच्श संपधा योजरा से फिसिंग के लिए भी आधुनिक इंफ्रास्रक्टर बनाये जा रहा है। केंद्र सरकार डीप सी फिसिंग के लिए मच्वारों को आधुनिक नाव देने के लिए सब्सीडी दे रही है। किसानों की तरह ही मच्वारों को भी किसान क्रेडिट कार्ड की सुविदा दी गई है। ऐसे प्रहासों की वज़ा से बीते दस वर्षों में मच्छली उत्पादन और एक्सपोर्ट दोनों में कई गुना बढ़ोत्री हुई है। आज केंद्र सरकार सी फूड प्रोसेसिंग में भारत की हिस्सेदारी को और बढ़ाने का प्रयास कर रही है। इससे बविष में हमारे मच्छवारे साथ्यों की आए भी बहुत बड़ी बुद्धी होगी। उनका जीवन और आसान होगा। करला का निरंतर तेज विकास हो इसी कामना के साथ नए प्रोजेक्ट की मैं फिर से एक बार आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ। झाल